सल्मान खान के शो बिग बॉस फेम स्वामी ओम का नया चौंकाने वाला अफ्तार देखने को मिल रहा है लंबे लंबे केश और दाड़ी मूच रखने वाले स्वामी ओम हर्याना के पानी पत में एकदम नए लुक में नज़र आए वे क्लीन शेव थे और उन्होंने अपने बाल भी कटवा लिये है हाला कि बाबा ने लुक बदलने वाली बात का खंडन किया है उन्होंने कहा है कि वे अभी उसी पुराने दाड़ी मूच और लंबे केश वाले लुक में है वही सोशल मीडिया पर वायरल हो रही उनकी ये तस्वीरें कुछ और ही बया कर रही है पता दें की रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 10 में सबसे ज़्यादा सोखियां बटोरने वाले कंटेस्टेंट स्वामी ओम के साथ पानीपत में लूट पार्ट हुई थी स्वामी ओम ने इस सम्मंद थाना शहर के अंतरगत 6-7 की पुलिस चौंकी में शिकायत भी दर्ज करवा दी है मामले में 6 युपकों पर केस दर्ज करवाया गया था उनमें एक MLA का भाई भी था इसके विप्रीद युपकों ने स्वामी ओम पर केस रफा दफा करने की एवज में पैसे मांगने का आरोप लगाया था एक बार फिर से बता दें सल्मान खान के शो बिग बॉस पेम स्वामी ओम का नया चौंकाने वाला अफ़तार देखने को मिल रहा है लंबे लंबे केश और दाड़ी मूच रखने वाले स्वामी ओम हर्याना के पानी पत में एकदम नए लुक में नज़र आए वे क्लीन शेफ थी और उन्होंने अपने बाल भी कटवा लिये है हाला कि बाबा ने लुक बदलने वाली बात का खंडन किया है उन्होंने कहा है कि वै अभी उसी पुराने दाड़ी मूच और लंबे केश वाले लुक में है वही सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही उनकी ये तस्वीरें कुछ और ही बया कर रही है बता दें कि रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 10 में सबसे ज़्यादा सोखियां बटोरने वाले कंटेस्टेंट स्वामी ओम के साथ पानीपत में लूट बाट हुई थी स्वामी ओम ने इस सम्मंद ठाना शहर के अंतरगत छे साथ की पुलिस चौंकी में शिकायत भी दरज करवा दी है मामले में छे युकों पर केस दरज करवाया गया था उनमें एक MLA का भाई भी था इसके विप्रीत युकों ने स्वामी ओम पर केस रफा दफा करने की एवज में पैसे मांगने का आरोग लगाया था